जै मा भगवती चंद्रबदनी साथियों आज हम दर्शन करेंगे चंद्रमा सी चाननी और शीतलता भखेर्ती मा चंद्रबदनी के शक्ती से जुड़ा हुआ टेरी गडवाल का यह प्रसिद्ध मंदिर है देव प्रयाक से 33 किलोमीटर और श्रीनगर से 35 किलोमीटर दूरी पर है यह 274 मीटर उचाई पर है मरोरम द्रश्यवाला चंद्रकूर पर्वत परस्थितिय मंदिर है यहां उत्राखंडवासी दर्शन के लिए अकसर आया करते हैं माता उची हरी भरी चोटी पर वैटी बत्तों पर उपकार कर रही है यहां यह प्रचलित है कि मा सती का धड़ गिरा मंदिर में श्री अंत्र की पूजा होती है जिस पर चांदी का बड़ा छत्र सुशोगित है अब नए मंदिर की बाहरी दिवार पर भगवान, शिव पारवती जी, हनुमान जी, गनेज जी और मा काली की मूर्टियां विराजमान है मंदिर की अंतिम सीडियों पर भैरो बाबा और हनुमान जी, द्वारपा लोप में, इस्तित हैं और मंदिर के परिसर में ही शिव परिवार वर शिवलिंग भी स्थापित है यहां मा के वाहन सिंग भी है मंदिर क्योंकि काफी उचाई पर है, इसलिए यहां से हमाले की चोटियां सुरकंडा मा, बद्रिनाजी, केदानाजी की चोटियां भी देखी जा सकती है और मंदिर से 60 किलोमिटर दूर पर तहरी डाम भी देखा जा सकता है मंदिर वर्ष पर खुला रहता है और नवरात्रों में और अप्रेल के महीने यहां मेला लगता है दश्रदालू यहां आकर मा चंद्रबदनी की उजा अर्चना करते हैं, जागर गाते हैं, नासते हैं मनो कामना पूरी होती है तो ढोल दमोल बजवा कर मा का धन्यवाद करते हैं और अपनी श्रदा व्यक्त करते हैं यह जित्र काफी ठंडा है और रास्ते में भी आप बर्ष देख सकते हैं मंदिर के रास्ते इतने सुरम में हैं और मंदिर में पहुचत एक अनोखी शांती का हिसास होता है वीडियो का अन्थ देवी भागवत की इन पंक्तियों से करती हूँ जहां मा मनुष्यों को सदा ज्यान शील संयत चित या संयमी और पवित्र रहने का निर्देश देती हैं हमारे वेदों पुराणों में हजारों साल पहले रिश्यों ने अपने अनुभव से अपनी तपस्या से इतने सारे जीवन जीने के तरीके बता रख्ये हैं साथियों मानव जीवन के यूजवर यूजर मैनुवल हमारे देश में हजारों साल पहले लिखे जा चुके हैं फिर भी हम दिशाहीन होकर कभी यहां कभी वहां भटक रहे हैं मेरी आशा है और कामना है कि हम अपनी संस्कृती को जाने और थोड़ा बहुत असपर चलने की कोशिश करें तो सुखी रह पाएंगे यदि आपको मेरे विचार पसंद आ रहे हैं तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब इस चैनल थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो